google meet app में profile photo kaise lagaye? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को batane wala hu, अगर आप google meet का इस्तेमाल कर रहे हैं और google meet app के अंदर आप अपने profile photo को सेट करना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, लेकिन आपको पता नहीं है कि google meet में जो है profile photo kaise लगाया जाता है, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो google meet में profile photo लगाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका है, जिसकी मदद से आप google meet app में जो है अपना profile photo लगा सकते हैं। सबसे पहले आपको जो है google meet में profile photo लगाने के लिए आपको google meet app को खोल लेना है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज भी इसी तरीके से कर सकते हैं और फोटो भी इसी तरीके से लगा सकते हैं जिस तरीके से मैं आपको batane wala hu। इसके लिए आपको यहाँ पे google meet को ओपन कर लेना है। इसके बाद ऊपर में एक लोगो दिखेगा, आपको इस लोगो पे क्लिक करना है। लोगो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट वाला एक बटन मिल जाएगा, आपको इस गूगल अकाउंट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। गूगल अकाउंट वाले बटन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपको ढेर सारा सेटिंग्स देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पर्सनल इन्फो, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और पर्सनल इन्फो के बटन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो नीचे में जो है आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं लिखा हुआ है profile picture, आपको इस profile picture वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप चाहें तो अपने profile picture को रिमूव भी कर सकते हैं। अगर आपको लगाना है तो यहाँ पे चेंज का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। चेंज के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर में जो है डिवाइस फोटो का एक बटन मिलेगा, आपको इसको सिलेक्ट करना है और ब्राउज़र और टेक ए फोटो के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फाइल वाला ऑप्शन को चूज़ करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आपको ऊपर में एक थ्री लाइन का बटन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आपको इमेज वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अब आपके फाइल मैनेजर का जितना भी फाइल होगा शो हो जाएगा और जो भी फाइल फोल्डर में जो है आपका फोटो है ना उसे आप चूज़ कर लीजिए। अब जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए मेरा इंस्टाग्राम में है तो मैंने इंस्टाग्राम को चूज़ कर लिया। अब मैं यहाँ पर इंस्टाग्राम से जो फोटो लगाना चाहता हूँ सिंपली मैं उस पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद ये फोटो यहाँ पे अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। आप चाहे तो इसे रोटेट वगैरह भी यहाँ पे कर सकते हैं, क्रॉप वगैरह करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर सेव एज profile picture के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव एज profile picture के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो ये जो आपका profile picture है वो आपके जो है google meet app में सेट हो जाएगा, यानी लग जाएगा, profile picture आपका चेंज हो जाएगा। एंड देख सकते हैं इस तरीके से आप भी यहाँ पर जो है google meet app के अंदर जो है अपना profile photo लगा सकते हैं। एंड अगर आपको यहाँ पर profile photo शो नहीं करेगा तो आप अपने google meet को एक बार कट करके ओपन कीजिएगा, या फिर आपको थोड़ा देर वेट करना है और इसके बाद जो आपका दो profile picture है वो यहाँ पर लग जाएगा। एंड इस तरीके से दोस्तों आप भी यहाँ पर profile picture को सेट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जोर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।